अगर आर की वैल्यू टू होगी तो दूसरी टर्म आ जाएगी, five C zero, five C one, five C two, ultimately सारी टर्म्स आ जाएंगी, तो हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। ओके, अगर क्वेश्चन ऐसा हो कि आपको निकालना है x माइनस वाई की पावर n, तो सिंपल सी चीज है कि जो x है तो फर्स्ट टर्म हो गई और माइनस वाई हो गई second term. x plus minus y आपसे कंसीडर कर सकते हो, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं एन सी जीरो एक्स की पावर एन, ठीक है, फिर minus N C one x की power n minus one into y की power one, because minus y है ना। फिर थर्ड टर्म में प्लस एन सी टू आ जाएगा क्योंकि वाई स्क्वायर आएगा, तो इंटू एक्स की power n minus two into y square and so on. तो एन सी एन जो लास्ट की टर्म आएगी वो आएगी माइनस वन की पावर एन इंटू वाई की पावर एन, because हमें एन मालूम नहीं है, एन इवन है या ऑड है। ओके, तो इसे अगर हम जनरल टर्म लिखना चाहें एक्स माइनस वाई की पावर एन, तो हम लिख सकते हैं summation r is equal to zero से लेके एन तक माइनस वन की power r into N C R x की power n minus r into y की पावर are. तो ये भी एक रिजल्ट याद कर लिया, ठीक है, एक रिजल्ट ये याद कर लिया। ओके, अब थोड़ा आगे देखते हैं। तो अगर टर्म लिखा हुआ है x प्लस वाई की पावर n, तो इसमें फिर लिख लेता हूं एक बार N C zero x n plus N C one x की power n minus one into y plus N C two into x की power minus n minus two into y square and so on, और लास्ट टर्म आ गई एन की एन सी एन वाई की पावर एन, करेक्ट। तो इसमें एक तो अगर मैं बात करूं rth term, general term, rth term क्या होगी? आरथ टर्म का मतलब मैं कह रहा हूं फर्स्ट टर्म, तो r is equal to one, मैं कह रहा हूं सेकंड टर्म तो r is equal to two. तो अगर मैं आरथ टर्म की बात करूं यहाँ पे, तो हम ये कह सकते हैं इसमें कि आरथ टर्म जो होगी वो हो जाएगी एन सी, जैसे फर्स्ट टर्म है तो उसमें जीरो आ गया, ठीक है, सेकंड टर्म में वन आ गया, तो हम कह सकते हैं एन सी, अगर मैं आरथ टर्म की बात करूं तो उसमें नीचे आ जाएगा आर माइनस वन, ठीक है। फिर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो भी हमारे पास यहाँ पे सी के नीचे लिखा हुआ है आर माइनस वन, यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है वैल्यू यहाँ पे वही वैल्यू वाई की होगी, तो यहाँ पे वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वाई की वैल्यू हो जाएगी आर माइनस वन, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्योंकि हमें पता है कि इनका सम जो होता है वो होता है एन, ठीक है, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, एन माइनस एन में से ये माइनस करना है, तो n minus r minus one, तो हो जाएगा n minus r plus one. तो ये हमारे पास एक जनरल टर्म आ गई, ठीक है, पर ये देखने में जरा कुछ डिफरेंट लग रही है, अजीब गरीब लग रही है, ठीक है। तो इसके लिए हम एक फॉर्मूला देख लेते हैं, T R plus one term. इसका मतलब अगर मुझसे बोला है कि टी सिक्स निकालो, टी सिक्स निकालो, तो टी सिक्स का मतलब हुआ टी फाइव प्लस वन, तो आर की वैल्यू में फाइव लूंगा। मुझसे बोला टी टेन निकालो, तो टी टेन का मतलब ये हुआ कि टी नाइन प्लस वन, तो मैं यहाँ पे जो आर, अब आर कंसीडर करूंगा वो करूंगा नाइन, ठीक है। तो उसका मैं कोफिशिएंट निकालने जा रहा हूँ या टर्म निकालने जा रहा हूँ, तो टी आर प्लस वन, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं आएगा। टी आर प्लस वन कितना हो जाएगा, N C R into X की power n minus r into Y की पावर are, ठीक है। तो ये हम फॉर्मूला यूज करेंगे अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए कि अगर मुझे निकालनी है टेंथ टर्म तो मैं लिखूंगा टी नाइन प्लस वन और यहाँ पे आर की वैल्यू नाइन आएगी, तो अकॉर्डिंगली मैं इसको सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चंस कर लेते हैं इसके थोड़े से, that will be fine. Okay, तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास कि हमें सेवेंथ टर्म निकालनी है in the expansion of root x plus root y की पावर टेन, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा है, इसका मतलब हमें क्या निकालना है, टी आर प्लस वन निकालनी है। तो पहले फॉर्मूला लिखते हैं, टी आर प्लस वन का फॉर्मूला क्या होता है, एन सी आर इंटू एक्स की power n minus r into y की पावर आर. एक्स का मतलब फर्स्ट वेरिएबल, वाई का मतलब सेकंड वेरिएबल। तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है, टी सिक्स प्लस वन, तो स्टार्ट कर दिया हमने। हमें एन की वैल्यू क्या दे रखी है, टेन, तो इसका मतलब टेन सी सिक्स, ठीक है, टेन सी सिक्स। अब जो यहाँ पे नीचे वैल्यू होती है वही वाई की पावर होती है, तो यहाँ पे वाई क्या है, ये सेकंड टर्म, तो इसे लिख सकते हैं वाई की पावर हाफ सेकंड टर्म, तो इसकी पावर सिक्स आ गई। और एक्स की पावर क्या हो जाएगी, एक्स का मतलब एक्स की पावर वन अपॉइंट टू तो पहला वेरिएबल है, और इसकी पावर कितनी हो जाएगी, टेन माइनस सिक्स, तो ten minus six six equal to four. तो ये सॉल्व कर लिया, तो ये हो जाएगा ten C six. Ten C six को लिख सकते हैं टेन सी फोर, और टेन सी फोर का मतलब क्या हुआ, ten into nine into eight into seven upon four into three into two into one into x square y cube. तो इसे सॉल्व कर लेते हैं अभी यहाँ पे, फोर थ्री द twelve twenty four, twenty four three the seventy two, three ten three seven twenty one, तो ये आ गया दो सौ दस x square y cube answer. बड़ा सिंपल सा आंसर आ गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लेट अस से मुझे निकालनी है फिफ्थ टर्म। फिफ्थ टर्म किसमें, in Two x upon three minus three upon two x की पावर सिक्स। ओके, तो ये तो बड़ा टफ क्वेश्चन हो गया। टफ नहीं, this is a very easy question. तो फिफ्थ टर्म निकालनी है, इसका मतलब ये निकालना है टी फोर प्लस वन, ठीक है। तो फिर अपने फॉर्मूले पे आ गए, N C R six C four into second term को ले लिया minus three upon two x, तो ये टर्म हो गई minus three upon two x, इसकी पावर कितनी आ जाएगी <clears throat> जो नीचे लिखा हुआ है चार। फिर फर्स्ट टर्म ले ली, फर्स्ट टर्म आ गई टू एक्स अपॉन थ्री, इसकी पावर क्या आ जाएगी six minus four that is equal to two. तो इसे सॉल्व करते हैं, सिक्स सी फोर को हम क्या लिख सकते हैं सिक्स सी टू, बिकॉज आपको बताया था कि एन सी आर क्या होता है, N C N minus R, तो सिक्स सी फोर को सिक्स सी टू, तो लिख लेते हैं यहाँ पे सिक्स सी टू का मतलब ये हुआ six into five upon two into one into, इसको एक्सपेंड करते हैं two square upon three square that means four upon nine into x square, इसको भी एक्सपेंड कर लेते हैं, ये पावर फोर है तो ये माइनस साइन गायब हो जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा एट्टी वन और नीचे आएगा सिक्सटीन और नीचे आ जाएगा एक्स की पावर फोर। तो ये सॉल्व कर लिया, टू थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, राइट, थ्री ट्वेंटी सेवन ज़ा फोर फोर ज़ा और एक्स स्क्वायर और यहाँ पे एक्स स्क्वायर यहाँ पे हो गया, तो ये आ गया one thirty five, five seven thirty five, five two ten and three thirteen, one thirty five upon four x square, right, ये आंसर आ गया, इतना इजी। एक और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये है कि हमें टेंथ टर्म निकालनी है। टेंथ टर्म किस एक्सपेंशन में, two x square plus one upon x की पावर ट्वेल्व के एक्सपेंशन में। तो ये बड़ा इजी हो गया, हमें क्या निकालना है टी नाइन प्लस वन, तो फिर फॉर्मूला लग दिया, एन की पावर है ट्वेल्व, एन की वैल्यू है ट्वेल्व, तो एन सी आर, तो जो ये वैल्यू है ये वाई का भी यही पावर आ जाएगा, और जो पहली टर्म है टू एक्स स्क्वायर इसकी पावर क्या आ जाएगी twelve minus nine that is equal to three. तो ये सॉल्व कर लिया, ट्वेल्व सी नाइन को लिख सकते हैं ट्वेल्व सी थ्री, तो ट्वेल्व सी थ्री का मतलब ये हुआ twelve into eleven into ten upon three into two into one into, पहले हम कोफिशिएंट्स ले लेते हैं, ये हो गया टू की पावर क्यू, टू की पावर क्यू मतलब एट, और एक्स की पावर क्या हो गई, एक्स की पावर सिक्स अपॉन एक्स की पावर नाइन। तो इसे सॉल्व कर लिया हमने, ये आ गया टू फोर ज़ा और थ्री फोर ज़ा, ठीक है, इसे सॉल्व कर लेते हैं। Four four sixteen, one sixty into eleven, that is equal to one seven six zero upon x cube. This is the answer. ठीक है, बहुत इजी है क्वेश्चंस। और क्वेश्चन देख लेते हैं। एक क्वेश्चन ये हो गया कि हमें two x minus three y की पावर इलेवन में सेवेंथ टर्म फाइंड करनी है, इसकी सेवेंथ टर्म क्या होगी। तो ये बड़ा इजी क्वेश्चन हो गया। That means अब तो आपको प्रैक्टिस हो गई होगी। अब हम कह सकते हैं इसको इलेवन, सेवेंथ टर्म क्या होगी, eleven C six, because R plus one था ना, this is R plus one, तो eleven C six into minus three y की पावर कितनी हो जाएगी, सिक्स इंटू जो पहली टर्म आएगी उसकी पावर क्या हो जाएगी, eleven minus six is equal to five. ठीक है, इसे एक्सपेंड कर लेंगे, जो भी हमारे पास ऑप्शंस दे रखे होंगे उसमें हमारा एक आंसर यहाँ पे मैच कर रहा होगा। ओके, तो अगर मैं ऑप्शंस की बात करूं तो ये क्वेश्चन सिर्फ पांच या छह सेकंड्स का है, राइट। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। क्वेश्चन ये है कि फाइंड एट्थ टर्म, हमें एट्थ टर्म निकालनी है, किसमें, three x square plus five upon x की पावर ट्वेंटी वन में। तो ये तो बड़ा इजी हो गया। हमने कहा टी आर प्लस वन, तो इसका मतलब ट्वेंटी वन सी सेवन, ये तो पहले आ गया क्योंकि आर की वैल्यू सेवन है ना और एन की वैल्यू ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन सी सेवन, फिर जो वाई होता है उसकी पावर होती है जो नीचे यहाँ पे लिखा होता है आर, ठीक है, और जो फर्स्ट टर्म होती है उसकी वैल्यू कितनी होती है, twenty one minus seven that is equal to fourteen. ठीक, तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे, इट इज इजी हो जाएगा। चलिए, या हमें पूरा एक्सपेंड नहीं करना पड़ेगा, जो भी पास ऑप्शंस होंगे ऑप्शंस में से हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। एनीवे एक्स देख सकते हैं, यहाँ पे है एक्स की पावर ट्वेंटी एट, ये क्या हो गया, ये हो गया एक्स की पावर ट्वेंटी एट, तो एक्स की पावर ट्वेंटी एट माइनस सेवन, तो एक्स की पावर ट्वेंटी वन, इसका मतलब एक्स की पावर ट्वेंटी वन के साथ यहाँ पे कोई कोफिशिएंट आएगा, वो हम निकाल लेंगे। तो चार ऑप्शंस में से हमारे पास एक ऑप्शन यहाँ पे मैच कर रहा होगा। ठीक है, तो पहला पार्ट ये हुआ। अब देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में और आगे चलेंगे इसमें। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और डेफिनेटली ये NDA और वाई ग्रुप के लिए मैं exclusive कंटेंट्स आपको दे रहा हूँ। Thank you, thank you very much.